Hello Youtube के दोस्तों! नजो थोलिव सेफ चैनल में आप सभी का बहुत बहुत सवागत है! I hope आप सब ठीक होंगे दोस्तों! आज हम आपके साथ नई रेस्पी शेयर करैंगे दोस्तों! आज की हमारी रेस्पी हैं दोस्तों! कर्ड राइस इसे बनाने के लिए जो जो इंग्रीडियन चाहिए आइए वो देह लेते हैं सबसे पहले हमें चाहिए जहाँ पर एक कटोरी राइस जिसे मैंने बना कर ठंडे करके रख लिए दोस्तों राइस आप कोई भी ले सकते हैं चाहे बासमती राइस ले चाहे नॉर्मल राइस ले जो भी ले वो ले सकते हैं दोस्तों जो आपके पास वेलबल हो वो ही लेजिएगा यहाँ पर हमें चाहिए वन टीस्पून जो हमारी चने की दाल होती है वो है वन टीस्पून हमें चाहिए उड़त की दार और थोड़े से हमें चाहिए कड़ी पत्ते अगर आपके पास ताजे हो तो ताजे लीजिएगा अगर नहीं तो मेरे जासे सूखे पत्ते मेरे पास सूखे पत्ते थे मैंने वो ले लिए दोस्तो यहां पर हमें चाहिए आधा टी जिसे मैंने लम्मे लम्मे अकार में काट कर रख लिया दोस्तों आपके पास अगर अनार और नारियल हो तो डालिये नहीं तो आप इने स्किप कर दीजेगा कोई बात नहीं और जहां पर हमें चाहिए एक कोटोरी दहीं दहीं आपके पास घर का हो तो ठीक है नहीं तो आप ब तर तो हम दाले हूँप나hein-श्ट के अछिव कर एंफ 6 व्यवार विडुट गभल और्ट के लिए इन्हें हम दो मिनित के लिए अच्छी द्रह से अपराई तोड़े से कड़ी पुता डालेंगे अब डालेंगे हरी मिर्च सभी चीजे अची तरह से फ्राई हो चुकिया आईए अब गैस को आप कर देते हैं और इने सभी चीजे को हम राइस में बना कर रेडी कर लेते हैं सबसे पहले हम दही डालेंगे उपर से हम लाएंगे हमारे जो मसाले थे अब डालेंगे हम थोड़ा सा भाईट नमाक थोड़ा सा हम डालेंगे पेपर बोडर काली मिर्च का बोडर दोस्तों अब डालेंगे हम थोड़ा सा काला नमाक अब इने अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि हpletник डाले अनार के डाने डालेंगे और इह अच्छी तरा से दोस्तों हम मिक्स करेंगे ता कि हमारे मसाले अच्छी तरा से मिक्स हो जाए राइस में यह लीजिये दोस्तों हमारे टेस्टी दार करड्ड राइस रैड़ी है आप भी अपने घर पर इंजॉय कीजिए इस रेस्पी को बनाईए सबी को खिलाईए और खुद भी खाईए दोस्तों अगर ये रेस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बहुत सारा तक का दोस्तों आए ये झार इंजू कर दोस्तों टीजिए अच्छी चैनल ।